तो चलिए अब हम लोग करते हैं current affairs eighteen of January 2021 का। हमारा पहला टॉपिक है डिफिकल्ट फोर। अब ये डिफिकल्ट फोर ऐसी क्लासिफिकेशन है जो कि इंडिया से डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है, लेकिन इंडिया को वहां डाल दिया गया जबरदस्ती, तो ये न्यूज़ हमें पढ़नी है। देखिए हुआ क्या है, आपको पता है कि ब्रेक्सिट हो गया है ना। ब्रेक्सिट होने के बाद क्या हुआ, यूनाइटेड किंगडम जो है अपना यूरोपियन यूनियन से अलग हो गया। अब अलग हो गया तो इसके जो फॉरेन पॉलिसीज होंगी इसकी नए तरीके से बनेंगी, नया ये देखेगा कि वर्ल्ड में इसको क्या करने की जरूरत है, क्या करने की जरूरत नहीं है। तो जो यूके में बेस्ड कई रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो भी कई काम कर रहे हैं इस मामले में, ताकि ब्रिटिश गवर्नमेंट को बताएं कि आपकी फॉरेन पॉलिसी कैसी होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। तो वहाँ पे लगभग 100 साल पुराना एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है, पॉलिसी इंस्टीट्यूट है, उसका नाम है चथम हाउस। ये देख रहे हैं ना, चथम हाउस, ये है वहाँ के रिसर्च इंस्टीट्यूट का नाम, और वहीं से बात आएगी आपके डिफिकल्ट फोर की। इस चथम हाउस ने रिसेंटली एक रिपोर्ट पब्लिश की थी और उसमें बताया था कि ब्रिटेन की पूरी जो आगे की ब्रेक्सिट के बाद कैसी फॉरेन पॉलिसी होनी चाहिए। जो रिपोर्ट बनी थी उसका नाम था ग्लोबल ब्रिटेन ग्लोबल ब्रोकर। ये सब आपको जानने की कोई जरूरत नहीं, बस चथम हाउस को एक बार थोड़ा सा दिमाग में सेट कर लीजिए कि यूनाइटेड किंगडम का 100 साल पुराना एक पॉलिसी इंस्टीट्यूट है। वहीं पे बात आई है डिफिकल्ट फोर की। उन्होंने ये बोला है, चथम इंस्टीट्यूट ने अपने इस ग्लोबल ब्रिटेन ग्लोबल ब्रोकर वाले रिपोर्ट में ये बोला है कि दुनिया में चार ऐसी कंट्रीज हैं जहां पे लोगों के राइट्स जो हैं अच्छे से इनेबल नहीं किए हुए। बोला हुआ है ऐसी कंट्रीज वहां पे सिटीजन के राइट्स जो हैं अच्छे से इनेबल नहीं किए हुए, अपने राइट के लिए फाइट नहीं कर सकते, और उसमें इंडिया को क्लासीफाई किया। एक कंट्री है रशिया, दूसरी कंट्री है आपकी आ, सऊदी अरबिया, टर्की और देखिए लास्ट में इंडिया। देखिए यहाँ पे सऊदी अरबिया को बोलना तो समझ में आता है क्योंकि ह्यूमन राइट्स का वहाँ पे सिटीजन के राइट क्या ही है, है ना, सब कुछ तानाशाह के हाथ में है, तो वो तो चला मुझे समझ में आया सऊदी अरबिया। टर्की भी ठीक है, आप देखिए ना टर्की में क्या क्या हो रहा है, एर्डोगन क्या क्या कर रहे हैं, एर्डोगन बहुत कुछ ह्यूमन राइट्स वायलेशन अपनी मर्जी से जो चीज़ें करना चाह रहे हैं कर रहे हैं। आपका जो यजीदी वगैरह वाला है वो सारा इशू भी है वहाँ से रिलेटेड कहीं ना कहीं। तो फिर रशिया की क्यों बात आ रही है? रशिया में आपको पता है कि जो आपके पुतिन हैं उनका बड़ा अच्छा सा बिजनेस वगैरह वालों के साथ मिलके क्रोनी कैपिटलिज्म तरह की चीज़ है। अब वो डेमोक्रेटिक हैं भले, लेकिन मतलब थोड़ा उनका तानाशाही टाइप का रूप है। लेकिन इंडिया को डालना यहाँ गलत था, फिर भी इन्होंने डिफिकल्ट फोर में इंडिया का नाम डाल दिया। और इंडिया में आप बताइए डिफिकल्ट फोर डालना गलत क्यों है? इंडिया में आपको पता है हमारे कंट्री में रिट्स अवेलेबल हैं सिटीजन को अपने राइट्स के लिए फाइट करने के लिए। हाई कोर्ट में होता है वो, सुप्रीम कोर्ट में होता है। इसके अलावा जुडिशियरी जो लोअर कोर्ट है वहाँ भी आपको ढेर सारे राइट्स दिए हुए हैं। पीआईएल है, तो कल को क्वेश्चन आ जाए क्या इंडिया यहाँ पे डालना सही है, तो बिल्कुल सही नहीं है। इतनी सारी चीज़ें हैं, इतनी सारी चीज़ें हैं। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा जो है मिडनाइट में खुल जाता है अगर जरूरत पड़े तो, एक क्रिमिनल के लिए भी खुल जाता है, एक टेररिस्ट के लिए भी खुल जाता है। ऐसी कंट्री को ये बोलना कि सिटीजन की वहाँ पे कैपेसिटी नहीं है अपने राइट्स के लिए फाइट करना, ये कहीं ना कहीं ना गलत है। और इससे हमें थोड़ा जो है आहत हुआ है हमारा दिल कि ब्रिटेन की इंस्टीट्यूट ने ऐसा क्यों किया।
एनीवे, ये क्लासिफिकेशन वहाँ की गवर्नमेंट का नहीं है, चथम हाउस एक इंस्टीट्यूट का है, century old UK based policy institute है। इसको royal institute of international affairs भी कहा जाता है। अगर आप चाहते हैं तो चथम हाउस का विकीपीडिया पेज भी आपको एक बार दिखा दे रहा हूँ। चथम हाउस को देखिए, also known as Royal Institute of International Affair, ये मैंने आपको बता दिया, एक इंडिपेंडेंट पॉलिसी इंस्टीट्यूट है, गवर्नमेंट से रिलेशन नहीं है। हेडक्वार्टर यूनाइटेड किंगडम के लंदन में है इसका। और एक ही अथॉरिटेटिव अपना एक कमेंट्री बनाता है वर्ल्ड के इवेंट्स पे, उसमें इंडिया को उन्होंने क्या में क्लासीफाई किया है, डिफिकल्ट फोर में। याद रखिएगा, डिफिकल्ट फोर में इंडिया के साथ रशिया है, सऊदी अरबिया है, साथ ही साथ टर्की है, ये तीन कंट्री हो गए, और साथ में इंडिया है जो कि वहां पे नहीं होना चाहिए था। तो this is your difficult four. If you want to know the formation of it, see 1921, 20, 101 साल पहले बना था ना। तो this is all about your difficult four topic. Now come to your next topic, open skies treaty. Open skies treaty हुआ क्या था कि जब वर्ल्ड वार टू हुआ तो उसके बाद आपको पता ही है कि कोल्ड वार शुरू हो गया। कोल्ड वार हुआ किसके बीच में, एक तरफ यूएस, एक तरफ रशिया। लेकिन उस टाइम पे जो रशिया था वो यूएसएसआर था, यूएसएसआर था, है ना। तो ये पूरा फेडरेशन था, एक बड़ा सा था, पावरफुल था, तो दोनों के बीच में कोल्ड वार चल रहा था। तो धीरे धीरे कोल्ड वार से किसी को फायदा नहीं है, तो इन्होंने सोचा कि हम जो है पीस इस्टेब्लिश करें। तो एक काम करते हैं, एक तरफ यूएस, एक तरफ रशिया, और इनके बीच में फ्लाइट्स उड़ेंगी, सिविलियन फ्लाइट्स होंगी, याद रखिएगा, आर्म्ड फ्लाइट्स नहीं होंगी, वहां मिसाइल लेके नहीं ले जा सकते। यूएस से जाएगा फ्लाइट रशिया और रशिया से जाएगा फ्लाइट यूएस, और यहाँ पे जो भी आर्मी के इंस्टॉलेशन है, न्यूक्लियर आर्म्स वगैरह ओपन में दिख रहे हैं, सारे को वो चाहे तो देख सकता है। इसके लिए रेकोनांसेंस फ्लाइट यूज करते हैं, जिसमें मतलब दूरबीन वगैरह लगा रहेगा, लेकिन वही चीजें लगी रहेंगी जो अलाउड है, ऐसी चीजें नहीं लगाई जाएंगी सेंसर जो कि अलाउड नहीं है। दूसरा कि कोटा होता है कि आप कितनी फ्लाइट ऐसी उड़ा सकते हो, राइट, कोटा होता है लिमिटेड। जैसे कि मान लीजिए कि यूएस का रशिया में पांच कोटा है, रशिया का यूएस में चार कोटा है, एनुअली ऐसा होता है। उड़ाने के पहले आपको पूरी इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी प्रायर कि आप कितने घंटे के लिए कहां कहां जाने वाले हो। साथ ही साथ यहां से जो डेटा आएगा बस यूएस और रशिया के बीच में नहीं शेयर होगा, और थर्टी कंट्रीज हैं उनके बीच में शेयर होगा। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि ओपन स्काईज ट्रीटी बस और बस यूएस और रशिया के बीच में नहीं थी, कई कंट्रीज के बीच में थी। अब इसमें हुआ क्या, जब ट्रंप आए तो ट्रंप का ये कहना था कि रशिया जो है यूक्रेन पे, आपको पता ही है ना, कीव वाला एरिया है ना, कीव वाला एरिया जो आइलैंड टाइप का है यूक्रेन पे, उस पर रशिया ने कब्जा कर लिया है। तो इससे ट्रंप खफा थे, थोड़ा रशिया पे गुस्सा दिखाना भी था, क्योंकि पोल में बोला जाता है कि उन्होंने रशिया की मदद ली थी। तो एक तो ये कारण है, ट्रंप ने बोला कि रशिया हमें फ्लाइट्स अलाउ नहीं कर रहा है, तो जब अलाउ नहीं कर रहे तो ओपन स्काई ट्रीटी में रहने का क्या मतलब हुआ? तो लास्ट ईयर ट्रंप ने इससे विड्रॉ कर लिया। अब गुस्से में रिसेंटली क्या हुआ है, अभी जनवरी में ये न्यूज आई है कि रशिया ने भी बोला है कि हम भी ओपन स्काई ट्रीटी में नहीं रहेंगे, हम भी निकल जाएँगे। तो ये ओपन स्काई ट्रीटी के बारे में चलिए थोड़ा देख लेते हैं। इसमें थर्टी कंट्रीज हैं, बस यूएस और रशिया नहीं है। क्या हुआ था कि वर्ल्ड वार टू के बाद नाटो बना, आपको पता ही है, नाटो को लीड किया यूएसए ने और साथ ही साथ उसमें वेस्टर्न यूरोप के ढेर सारे कंट्रीज आए। नाटो का ये रूल है कि आप किसी एक कंट्री पे आप अटैक करते हो तो नाटो के सारे मेंबर उसको प्रोटेक्ट करेंगे। अब इस नाटो से गुस्से में आपको मतलब उनसे बदला लेने के लिए या उनको मतलब कहिए कि टक्कर देने के लिए उस समय का जो यूएसएसआर था उसने भी वर्ल्ड वार टू के बाद क्या किया, नाटो के रिएक्शन में उसने एक पैक्ट हुआ, वारसॉ पैक्ट। वारसॉ जो है वो पोलैंड में है। वारसॉ पैक्ट में क्या हुआ कि कई सारी कंट्रीज आई तो नाटो के खिलाफ आपका वारसॉ आ गया है ना, राइट। ये वारसॉ में जो कंट्रीज आई वो आपको पता है नाटो में यूएसए वगैरह और वेस्टर्न यूरोप की कंट्रीज थे, और रशिया कम्युनिस्ट कंट्री उस टाइम पे उसका प्रभाव था ईस्टर्न यूरोप में। तो रशिया ने ईस्टर्न यूरोप के कई कंट्रीज को मिला के वारसॉ पैक्ट बनाया, राइट। ऐसे करके दो ये खेमे बने। फिर क्या होता है कि 1955 में ही, देखिए 1955 में ही यूएस के प्रेसिडेंट जो थे आइसनहावर, उन्होंने बोला कि हम एक ओपन स्काई ट्रीटी बनाते हैं, इससे टेंशन कम होगी कोल्ड वार की, हम एक दूसरे पे नजर रख सकेंगे। लेकिन अब उस समय पे रशिया माना ही नहीं, वारसॉ पैक्ट के कारण उसके बाकी कंट्रीज भी नहीं माने। लेकिन फाइनली क्या होता है कि यूएसएसआर जो है खत्म हो जाता है, रशिया बन जाता है, आपको पता ही है, इसका पतन हो जाता है मिखाइल गोर्बाचोव के टाइम पे। और जब सारी कंट्रीज टूट जाती हैं यूएसएसआर से, तो फाइनली जो वारसॉ पैक्ट की कंट्रीज थी वो यूएस और आपकी यूरोपियन कंट्रीज के साथ एक ट्रीटी साइन करती हैं, और वही 1992 में साइन हुआ था ओपन स्काईज ट्रीटी। लेकिन फिर भी धीरे धीरे उस पर अंडरस्टैंडिंग बनने में टाइम लगा, इफेक्ट में आया 2002 में। तो जो चीज़ देखिए 1955 में प्रपोज हुई थी, उन्नीस सौ बिरानवे में साइन हुई, वो 2002 में जाके इफेक्टिव हुई, और उसमें कई कंट्रीज ने साइन किया। इनफैक्ट यूएस और रशिया ने भी किया। रशिया अब चूंकि यूएसएसआर रहा नहीं तो वो भी सोचा कि चलो हम भी कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और बाकी एक नॉन रेटिफाइंग मेंबर भी है जिसने साइन किया, किर्गिस्तान। तो ये सब आपको जानने की जरूरत नहीं है, आपको बस ओपन स्काई ट्रीटी जानने की जरूरत है। तो इसमें होता क्या है, बिल्ड करेंगे कॉन्फिडेंस एक दूसरे को, म्यूचुअल ओपननेस, सब एक दूसरे की इंस्टॉलेशन दिखाएंगे, आर्मी दिखाएंगे, और कोई एक्सीडेंटल वार ना हो, इन चीज़ों का ध्यान रखा जाता है। तो इसके क्या है फीचर्स, देखिए इसमें क्या होता है कि एक मेंबर स्टेट बाकी जैसे टोटल तीस कंट्री है तो दूसरे कंट्री पे स्पाई कर सकता है या उसकी किसी पार्ट पे, है ना, लेकिन पहले से एक कंसेंट लेने के बाद स्पाई करने का मतलब फ्लाइट उड़ा सकते हैं, वहां पे रिकॉनाइसेंस वाले इंस्ट्रूमेंट लगा के देख सकते हैं।
एरियल इमेजिंग ले सकते हैं, लेकिन याद रखिए कि 72 आवर्स का नोटिस पीरियड देना पड़ेगा, नहीं तो एनिमी मान के उसको गिरा दिया जाएगा। और साथ ही साथ एग्जैक्ट फ्लाइट पाथ कहाँ से कहाँ जाएंगे 24 घंटा पहले आपको देना पड़ेगा, है ना। और फाइनली जो भी इंफॉर्मेशन आएगी ट्रूप के मूवमेंट पे, मिलिट्री के एक्सरसाइज पे, मिसाइल के डिप्लॉयमेंट में, वो सारे 30 कंट्री के साथ आपको देखिए कि यहाँ पे शेयर करना पड़ेगा, ठीक। और साथ ही साथ उस फ्लाइट में जो इमेजिंग इक्विपमेंट होगा वो पहले से अप्रूव्ड होना चाहिए, आप कुछ भी लेके नहीं जा सकते। सर्वेलेंस फ्लाइट उड़ाइए, रिकनाइसेंस लीजिए, लेकिन जो अलाउ होगा वही लेके जाइए, फ्लाइट पाथ बता के जाइए, है ना, ठीक। ये समझ गए। अब इसके इम्प्लीकेशन क्या है? अब कुछ लोगों ने ये बोला कि अगर रशिया और यूएस ये बंधन तोड़ रहे हैं ओपन स्काईज ट्रीटी का, ओपन स्काई ट्रीटी का, तो कल को रशिया और यूएस के बीच में एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रीटी है न्यू स्टार्ट, न्यूक्लियर आर्म के लिए, तो हो सकता है दोनों गुस्से में इससे भी निकल जाए। तो अब यहीं पे आपको जानने की जरूरत है कि ये जो न्यू स्टार्ट है उसका इवोल्यूशन कैसे हुआ है और उसके क्या प्रोविजन है। प्रोविजन तो मैं आपको पहले यही बता दूं कि इसमें दोनों कंट्रीज के बीच में जो एक्टिव न्यूक्लियर आर्म्स हैं उसको हाफ करने की बात है। दोनों की मतलब रशिया और यूएसए के बीच में है खाली है। एक्टिव न्यूक्लियर आर्म्स जो है उसको हाफ करने की बात है। और इसकी एक्सपायरी डेट आ रही थी फरवरी 5 2021 में। तो लोग डर रहे थे कि ट्रंप अगर फिर से आ गए तो ये वाला जो है वो भी चला जाएगा, जो न्यू स्टार्ट पॉलिसी है न्यूक्लियर आर्म को हाफ करने का वो भी चला जाएगा। लेकिन बाइडेन ने ये बोला, बाइडेन ने कि मैं प्रेसिडेंट बन रहा हूं और मैं इस ट्रीटी को प्रिजर्व रखूंगा, इसको खत्म नहीं होने दूंगा। तो चलिए यहीं पे थोड़ा विकीपीडिया से भी आपको पढ़ा देता हूं। ये ओपन स्काईज ट्रीटी, ट्रीटी क्या थी, इसको ट्रीटी ऑन ओपन स्काईज भी बोलते हैं, treaty on open skies. Aerial surveillance flight के थ्रू करना है आपको फॉरेन टेरिटरी पे। इसके पार्टिसिपेंट आपके 30 कंट्रीज हैं। देखिए ये साइन हुआ था 1992 में, 2002 में आया, 20 रेटिफिकेशन हुए हैं, 35 रेटिफायर्स फाइनली हैं। और ये सारी कंट्रीज आप देख रहे हैं ना, आपके नॉर्थ अमेरिका के कनाडा और यूएस हो गए, और बाकी इधर यूरोप के, चूंकि आपको ईस्टर्न यूरोप वेस्टर्न यूरोप दोनों हो गया, क्योंकि ईस्टर्न यूरोप वारसाव अग्रीमेंट के अंदर था और वेस्टर्न यूरोप आपके नाटो के अंदर था, तो सारे के बीच में एक तरह से वारसाव पैक्ट वाले कंट्रीज और नाटो वाले कंट्रीज के बीच में। लेकिन ये यूएस रेड है, यूएस ने छोड़ दिया, ये मैप थोड़ा पुराना है, अब रशिया ने भी छोड़ दिया तो रशिया भी रेड हो जाएगा। यही है ओपन स्काई ट्रीटी। इसको कंफ्यूज मत होइएगा ओपन स्काईज अग्रीमेंट से। ओपन स्काई अग्रीमेंट कुछ और होते हैं, वो कमर्शियल जो आपकी फ्लाइट चलती हैं, जैसे मान लीजिए मैंने आपको जैसा बताया था कि यहाँ पे आपको पता ही है कि मैप अगर आप देखेंगे वर्ल्ड का, तो इंडिया को अगर अफगानिस्तान जाना है तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि वो पाकिस्तान बीच में जाए और पाकिस्तान अपना आसमान जो है इंडिया की फ़्लाइट के लिए अलाउ करे, कमर्शियल फ़्लाइट के लिए। तो ये कहलाता है freedoms of the air. Freedoms of the air ये कमर्शियल नेविगेशन के लिए, कमर्शियल एविएशन के लिए है किसी कंट्री के एयरलाइन के, ताकि वो दूसरे कंट्री के एयर स्पेस के ऊपर से जा सके। तो इसको ओपन स्काईज ट्रीटी से आप कंफ्यूज मत होइएगा। और जब पाकिस्तान नाराज हुआ था बालाकोट वगैरह के बाद उसको डर से, तो उसने अपना पूरा जो है अपना जो स्काई था फ्रीडम ऑफ द एयर देना बंद कर दिया था और इंडिया की कोई भी फ्लाइट अलाउ नहीं कर रहा था, इवन प्रधानमंत्री की अलाउ नहीं कर रहा था, है ना। ये समझ गए।
अगर वारसॉ पैक्ट का अगर आप इंट्रोडक्शन देखना चाहें तो एक बार देख लीजिए। वारसॉ ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, इसको ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप या cooperation and multi, uh, mutual assistance भी बोलते हैं, वारसा पैक्ट भी बोलते हैं। एक कलेक्टिव डिफेंस ट्रीटी थी just like NATO, Warsaw Poland में साइन हुई थी। फॉर्मर जो सोवियत यूनियन था और बाकी सेवन अदर कंट्रीज थे वो ईस्टर्न ब्लॉक के थे, सोशलिस्ट रिपब्लिक थे, आपके ईस्टर्न यूरोप के कंट्रीज थे। ये साइन हुआ था 1955 में, है ना, ठीक है। और द वारसा कोल्ड वार के दौरान, कोल्ड वार के दौरान, वर्ल्ड वार के बाद, है ना। और ये, अ, कब हुआ था एक्चुअली, जब वेस्ट, वेस्ट जर्मनी, जब आपको पता है ना ईस्ट जर्मनी यूएसएसआर के प्रभाव में था, कम्युनिस्ट कंट्री था, बाद में जब बर्लिन की दीवार टूटी तो दोनों कंट्री साथ हो गए। तो वेस्ट जर्मनी जब नाटो में जाता है तो उसके रिएक्शन में रशिया जो है वारसॉ पैक्ट करवाता है और पोलैंड और साथ के जो आसपास के कंट्री हैं उन सारे लोगों को अपने साथ बुला लेता है ना। हाँ तो ठीक है, तो आपको ये पता होना चाहिए कि जब वो 1955 में वारसॉ पैक्ट आया तो आपका नाटो कब बना था। देखिए नाटो 1949 में बना था। नाटो की प्रॉमिस यही है कि अगर कोई भी कंट्रीज पे अटैक करती है इनके मेंबर कंट्रीज पे, तो बाकी कंट्रीज को जाके उसको बचाना होगा, यही नाटो की प्रॉमिसेस हैं। वारसा तो एक वीक अग्रीमेंट की तरह खत्म हो गया, लेकिन नाटो में ऐसा नहीं है। देखिए नाटो में ऐसा नहीं है। आज जो है 12 कंट्री की शुरुआत हुई थी, आज वो 30 कंट्रीज हैं। मोस्ट रिसेंट की बात करें अगर आप, तो उसको ज्वाइन किया है 27 मार्च 2020 को नॉर्थ मैसेडोनिया ने, और साथ ही साथ बोस्निया, हेर्जेगोविना, जॉर्जिया और यूक्रेन भी इसके एस्पायरिंग मेंबर्स हैं। यूक्रेन खास करके क्योंकि उसको रशिया से प्रॉब्लम हो रही तो नाटो में जाना चाहता है, और साथ ही साथ जॉर्जिया भी जाना चाहता है नाटो में। ये सब एस्पायरिंग मेंबर हैं। बाकी 30 कंट्रीज हैं और रिसेंट की अगर बात करें तो वो नॉर्थ मैसेडोनिया है। साथ ही साथ मैंने आपको बताया था कि ये भी डर है कि कहीं न्यू स्टार्ट वाली पॉलिसी ना खत्म हो जाए, तो हमें ये भी जानना होगा कि ये न्यू स्टार्ट भाई क्या होता है। न्यू स्टार्ट क्या है ये? स्ट्रेटेजिक आर्म्स रिडक्शन ट्रीटी, मतलब जो आपके खतरनाक हथियार हैं उनको आर्म्स का रिडक्शन करना, न्यूक्लियर आर्म्स रिडक्शन ट्रीटी है। ये यूनाइटेड स्टेट्स और रशियन फेडरेशन के बीच में ही है, है ना, रशियन फेडरेशन और यूनाइटेड स्टेट के ही बीच में है। और ये साइन किया गया था 2010 में प्राग में, और उसका रेटिफिकेशन वगैरह होके जो है फाइनली 2011 में चल रहा था, है ना। और फरवरी 2021 को इसका एक्सपायरी डेट है, डर है कि उसके पहले कहीं खत्म ना कर दें। न्यू स्टार्ट पॉलिसी आपको क्या लगता है, न्यू स्टार्ट एक दिन में आया? नहीं, न्यू स्टार्ट के पहले एक और थी ट्रीटी, है ना, ट्रीटी ऑफ मॉस्को, उसको बोलते थे सॉर्ट स्ट्रेटजिक, उसमें भी यही है फुल फॉर्म, आप चिंता मत करिए, मैं दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए आप, जो मैंने आपको सॉर्ट बोला, जो न्यू स्टार्ट के पहले यूएस और रशिया के बीच में सॉर्ट जो चल रहा था वो था स्ट्रेटेजिक ऑफेंसिव रिडक्शन ट्रीटी। ये चला था जून 2003 से लेके 2003 से लेके 2011 तक, है ना। उसके बाद उसमें देखिए न्यू स्टार्ट ट्रीटी आ गई, है ना। अब आपको क्या लगता है कि न्यू स्टार्ट ट्रीटी एक ही बार में आ गई? नहीं, इसके पहले और भी कई ट्रीटी थी जो आना चाह रही थी बट आ नहीं पाई। देखिए न्यू स्टार्ट पॉलिसी के आने के पहले क्या हुआ था, स्टार्ट वन ट्रीटी आया था जो कि एक्सपायर होता 2009 में। उसके बाद प्रपोज किया गया था स्टार्ट टू ट्रीटी, वो कभी फोर्स में आया नहीं। उसके बाद प्रपोज किया गया था स्टार्ट थ्री ट्रीटी, उस पर कभी भी नेगोशिएशन कंक्लूड ही नहीं हुए। तो स्टार्ट, स्टार्ट टू थ्री ये सब कुछ नहीं आया, तो हमें फाइनली स्टार्ट न्यू स्टार्ट लाना पड़ा जो कि 2021 में एक्सपायर होने वाला है। इससे ज़्यादा आपको जानने की कोई ज़रूरत नहीं है। न्यूक्लियर आर्म्स जो है ना, न्यूक्लियर आर्म्स का रिडक्शन करना है हाफ दोनों कंट्रीज में, यही ट्रीटी है। तो अगर ये ट्रीटी आगे अच्छे से चलते रहे तो धीरे धीरे रिड्यूस करते रहे तो ये वर्ल्ड के लिए एक अच्छी खबर है। अब आप ये न्यूज़ देखिए, United Kingdom urges China to allow access Xinjiang in United Nation. मतलब कि यूनाइटेड नेशन के प्लेटफॉर्म पे ये जाके कौन यूके बोल रहा है कि आप यूनाइटेड नेशन के इंस्पेक्टर्स को जिनजियांग में जाने दो चाइना। अब ये क्यों बोला जा रहा है आप समझिए। यहाँ पे एक कम्युनिटी रहती है, मुस्लिम कम्युनिटी रहती है, उइघर माइनॉरिटी कम्युनिटी। उनको चाइना ह्यूमन राइट्स वायोलेशन उनके साथ बहुत ज़्यादा कर रहा है, उनको काइंड ऑफ कंसंट्रेशन कैंप में डाल रहा है और उनकी डेमोग्राफी भी चेंज कर रहा है। वहाँ पे हान चाइनीज को ला रहा है, just like it was done in Tibet, China is doing in Xinjiang. अब जिनजियांग इंडिया से क्यों रिलेटेड है, क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि मोदी जी ने वहाँ को आपके रिक्वेस्ट भी आया था, जो जिनजियांग के भागे लोग हैं, शिनजियांग बोल सकते हैं आप, शिनजियांग के जो भागे लोग हैं वहाँ से पलायन करके मोदी जी ने, मोदी जी से उन्होंने रिक्वेस्ट की थी और काइंड ऑफ बुलाया जाने लगा था। तब तक चाइना ने हंगामा किया कि नहीं नहीं ऐसा मत करो, तो फिर नहीं बुलाया गया उनको एज ए गेस्ट यहाँ पे, मतलब गेस्ट क्या बोलिए आप, मतलब रिहेबिलिटेट करने के लिए रखने की बात थी। तो ये रीजन ऐसे इंपॉर्टेंट क्यों है वो भी समझेंगे। पहले ये टॉपिक देख ले रहे हैं कि एक मुस्लिम माइनॉरिटी कम्युनिटी है चाइना के नॉर्थ वेस्टर्न शिनजियांग प्रोविंस में कंसंट्रेटेड है और अपना वो जो है टाइज बोलते हैं कि वो टर्की से रिलेटेड और साथ ही साथ कई एशियन मिडिल आपके जो आपके सेंट्रल एशिया की कंट्रीज हैं उससे रिलेटेड है, न कि चाइना से। तो चाइना को डर है कि ये बोल रहे हैं कि जो जो कंट्री से ये लोग रिलेटेड हैं वो सारे के साथ मिलके ये एक कंट्री की डिमांड तो ना करने लगे, है ना, बल्कि कभी-कभी पहले किया भी है। तो चाइना इनकी पूरी डेमोग्राफी चेंज कर रहा है, इनको जेल में डाल रहा है, परेशान कर रहा है। उसी ह्यूमन राइट के वायलेशन पे इंस्पेक्शन करने के लिए यूनाइटेड किंगडम ने यूनाइटेड नेशन के प्लेटफॉर्म पे आवाज उठाई है कि यूएन के जो राइट्स इंस्पेक्टर हैं, जो अधिकार के इंस्पेक्टर हैं, उनको चाइना के जिनजियांग में जाने दीजिए और उइघर कम्युनिटी को बचाने दीजिए। चाइना क्यों टारगेट कर रहा है उइघर को? चाइना बोल रहा है कि देखिए पहले तो हमने ऑलरेडी इसको ऑटोनोमस रीजन का स्टेटस दिया, काफी फ्रीडम दी है, जस्ट लाइक तिब्बत को भी, तिब्बत को भी ऑटोनॉमस रीजन का स्टेटस है, सिंजियांग को भी ऑटोनॉमस रीजन का स्टेटस है। तो ये एक तरह की फ्रीडम कहने की देता, कुछ फ्रीडम नहीं होती।
तो चाइना बोल रहा है कि ऑटोनॉमस रीजन बना के रखा, हमने तो राइट्स दिए हैं और ये कहीं इसी के बदौलत अलग कंट्री की डिमांड कर रहे हैं, वो हमें पसंद नहीं। इस रीजन का एक और इंपॉर्टेंस ये है कि इस रीजन में बहुत ज़्यादा मिनरल्स हैं। ऐसे तो सूखा रीजन है लेकिन ज़मीन के अंदर बहुत मिनरल्स हैं। साथ ही साथ इस रीजन की बाउंड्री जो है एट कंट्री से मिलती है। इनफैक्ट इंडिया से अगर आप गिलगित बल्तिस्तान को काउंट करें, साथ ही साथ पाकिस्तान, रशिया, अफगानिस्तान करके मतलब टोटल एट कंट्री से ये रीजन का बाउंड्री मिलता है। तो चाइना को डर है कि ये रीजन अलग तो नहीं हो जाएगा। धीरे धीरे चाइना ने यहाँ पे इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी तो लाई है, लेकिन वो प्रॉस्पेरिटी सारी चली गई है हान चाइनीज के अंदर, हान चाइनीज के पास। और यहाँ के जो उइगर मुस्लिम है उनको जॉब वगैरह नहीं मिला है, वो तो बेचारे लाइवलीहुड के लिए परेशान है। आइडेंटिटी भी थ्रेट में, उनके रिलीजियस जो है उनको जो कपड़े वगैरह पढ़ने ये पहनने की इजाज़त नहीं देता अपनी कम्युनिटी के हिसाब से। तो यही सब सारी चीज़ों से वायलेंस भी हुआ, इसमें दो सौ लोग मरे हैं, हान चाइनीज़ की डेथ हुई है। और इस रीजन का कैपिटल भी आप, आप याद रखिए उरुमकी, उरुमकुई। बाकी इसके बारे में और कुछ बताऊंगा। बीजिंग परेशान है, बोल रहा है कि वो अलग कंट्री बना लेंगे नेबर के साथ मिलके। साथ ही साथ ये भी बोल रहा है कि हो सकता है पाकिस्तान के साथ भी ये सेपरेटिस्ट मूवमेंट यहाँ पे जाके बढ़ जाए, पाकिस्तान बढ़ा दे। तो ये सारे बीजिंग के कहने की बात है। अब हम देखते हैं कि ये रीजन इंडिया के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। पहले चाइना में इसकी पोजीशन देखिए। ये रहा चाइना का पूरा मैप, ये पूरा चाइना का ही मैप है। यहाँ पे इंडिया आपको दिख रहा है ऐसे, है ना, ये इन्होंने कब्जा किया हुआ अक्साई चीन, ये रहा मैप। ठीक, इस मैप में आप ये वाला जो रीजन देख रहे हैं यही आपका सिंजियांग है। कैपिटल का है उरुमकुई। ठीक, यहां पे एक लोकेशन है, उस लोकेशन का नाम है काशगर। ठीक, अब ये काशगर को आप दिमाग में रखिए, उसके बाद मैं आपको बताता हूं कि इसका इंपॉर्टेंस क्यों है। अब आप ये मैप देखिए, आप ये मैप देख पा रहे हैं, गुड। चले आइए सबसे ऊपर यहाँ पे मैंने आपको बोला था कि आपके जिंजियांग का ये पोर्शन दिखा रहा हूं मैं। यहाँ पे जिंजियांग के पोर्शन में काशगर है, आप देख सकते हैं काशगर। एक मिनट में इसको इंक को वाइट कर दूं। ये आप काशगर देख रहे हैं, है ना, जिंजियांग में। यहां से रोड चली, आप देखिए कहां से आ रही है ये रोड, आ रही है गिलगित बल्तिस्तान से क्रॉस होके। ये रोड आ रही है आपके पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से होके, और वहां से ये रोड निकल के कहां जा रही है, देखिए इस्लामाबाद वगैरह होके, तो चलिए ठीक है, कहां जा रही है, बलूचिस्तान जो प्रोविंस है आपका पाकिस्तान का, वहां पे ग्वादर पोर्ट है। याद रखिएगा सिंध में कराची पोर्ट है, यहाँ पे बलूचिस्तान में ग्वादर पोर्ट है। ये जो आपने देखा अभी काशगर से ग्वादर, यही जो कनेक्टिविटी है यही चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है। Now China Pakistan economic corridor is part of Belt and Road Initiative. Now has what has happened that if you are connecting these two points, you are coming across Gilgit Baltistan and Pakistan occupied Kashmir, which India says that it belongs to India. ये रोड बनाने से पहले, सीपीईसी बनाने से पहले चाइना ने इंडिया से कुछ नहीं पूछा। उसने पूछा पाकिस्तान से, और यहाँ पे उसकी आर्मी, उसके जो हैं इंजीनियर सारे इस रोड पे भरे, भरे पड़े हैं। तो आप बताइए इससे इंडिया को प्रॉब्लम होगी कि नहीं होगी, क्योंकि इंडिया तो इसको अपना सॉवरेन टेरिटरी मानता है। तो इसीलिए इंडिया कभी भी बोलता है कि वो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का पार्ट नहीं होगा। अभी ही आपको पता होगा शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की मीटिंग हुई थी, तो वहाँ पे सारी कंट्री ने, रशिया ने, सेंट्रल एशियन कंट्रीज ने, इंडिया के कई नेबरिंग कंट्रीज हो गए थे एज ए गेस्ट, उसने, अब पाकिस्तान तो रहेगा ही, सारे ने बोला कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का हम लोग फेवर करते हैं, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव सही है। लेकिन इंडिया ने बोला कि ये गलत है, क्योंकि इंडिया का पॉइंट वही है कि अगर बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का पार्ट सीपीईसी है और सीपीईसी इंडियन सॉवरेंटी से कॉम्प्रोमाइज करता है, इंडिया को पसंद नहीं है, और ये सोचिए कि अगर इंडिया ने कल को बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का सपोर्ट कर दिया तो इंडिया कहीं ना कहीं सीपीईसी का भी सपोर्ट करेगा। फिर इंडिया का ये कहने का मतलब है कि गिलगित बल्तिस्तान और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से जो रोड बनी है सीपीईसी, उसका इंडिया सपोर्ट करता है। That will be complete, complete, your, you will have to let go of your claim over sovereign territory Gilgit Baltistan and Pakistan occupied Kashmir because you have supported CPEC, because you have supported Belt and Road Initiative. इसलिए इंडिया कभी भी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का सपोर्ट नहीं कर सकता है, आप इस बात को याद रखिए। ये जिनजियांग चाइना की दुखती रग है, क्योंकि चाइना चाहता है कि ये लोग देश में सही से रहें लेकिन रहते नहीं हैं। दुखती रग इसलिए है कि चाइना अगर पाकिस्तान अपने इंडिया में सेपरेटिस्ट मूवमेंट को सपोर्ट करता है, बोलता है कि कश्मीर में अगर सेपरेटिस्ट मूवमेंट हो रहा तो वो सही है, तो साथ ही साथ ये भी समझिए कि चाइना को अपना उइगर मुस्लिम का जो डिमांड है सेपरेटिज्म, सेपरेटिज्म का, उसको भी सही बोलना पड़ेगा। तो इसलिए चाइना बहुत हद तक कश्मीर पे इंडिया के अगेंस्ट कोई यूनिलेटरल स्टेटमेंट नहीं देता, पीस पीस की बात करता है जनरली, क्योंकि जिस दिन वो एकदम डायरेक्ट सपोर्ट करेगा कश्मीर के मूवमेंट का, सेपरेटिस्ट मूवमेंट का, तो that will dilute its claim over Uyghur province. जब ह्यूमन की बात आ जाएगी, ह्यूमन राइट्स की, कि लोग जो मांगे वही दे देना चाहिए, तो उइगर प्रोविंस भी दे देना चाहिए अगर कश्मीर देना चाहिए तो, समझे।
अब नेक्स्ट टॉपिक पे चले आइए, G seven summit. G seven summit में जो भी है इंडिया इसका पार्ट नहीं है, याद रखिएगा, India is not a part of G seven, right. Then why it this news has become important for India? देखिए इंडिया तो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉपरेशन का भी पार्ट नहीं है, लेकिन ये ऑर्गेनाइजेशन कहीं ना कहीं इंडिया के दिल में है, क्योंकि इंडिया का ये कहना है कि जब हमारे यहाँ इतनी ज़्यादा मुस्लिम पॉपुलेशन है तो हमें यहाँ एंट्री क्यों नहीं दे रहा हो। इनफैक्ट ये जब ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉपरेशन बन रहा था तो इंदिरा गांधी ने अपना प्रतिनिधि वहाँ भेजा था कि हमें भी मेंबरशिप चाहिए, लेकिन पाकिस्तान ने बोला कि मैं वीटो कर रहा हूँ, अगर इंडिया को एंट्री दी तो हम जो है मैं छोड़ दूंगा। तो पाकिस्तान के लब में लोगों ने अलाउ तो नहीं किया। लेकिन लास्ट टाइम क्या हुआ कि जब ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज की जब मीटिंग हुई तो उन लोगों ने भी समझा कि इंडिया उनका बहुत बड़ा तेल खरीदने वाला है, गैस खरीदने वाला है, तो यूएई ने इतना इंडिया का साथ दिया कि वहाँ पे सुषमा स्वराज जो फॉरेन मिनिस्टर थी उस टाइम पे, उनको मतलब चीफ गेस्ट की तरह बुलाया गया था ऑर्गेनाइजेशन ऑफ आपका इस्लामिक कॉपरेशन में, जिससे पाकिस्तान काफ़ी नाराज भी हुआ था, लेकिन उन्होंने बोला कि तुम तो कमजोर कंट्री हो, कौन सा फोकस करेगा। उसी तरह अब जब जी सेवन की मीटिंग हो रही है तो उन्होंने ये रियलाइज किया कि आज की दुनिया में आप इंडिया को इग्नोर नहीं कर सकते। तो यूनाइटेड किंगडम ने ये बोला कि जो जी सेवन की मीटिंग हो रही है उसमें मैं इन्वाइट करूंगा इंडिया को, साथ ही साथ ऑस्ट्रेलिया को, ऑस्ट्रेलिया भी उसका मेंबर नहीं है, और साथ ही साथ साउथ कोरिया को। ये तीनों कंट्रीज जो है काफ़ी इकोनॉमिकली पावरफुल हो चुकी हैं, तो इन तीनों को हम लोग इन्वाइट करेंगे जी सेवन समिट में गेस्ट कंट्रीज की तरह, है ना। तो यहीं पे आप समझिए कि जी सेवन क्या है। G seven originally G eight था, उसमें कभी रशिया वगैरह भी होगा, लेकिन अब नहीं है, तो जी सेवन कंट्रीज हैं। इसको बनाया गया था 1975 में। यहाँ पे वर्ल्ड के जो लीडिंग इंडस्ट्रियल नेशंस हैं वो सारे आए और आपस में डेवलपमेंट वगैरह की बात की। देखिए इसमें सात कंट्रीज के अलावा यूरोपियन यूनियन भी ऐसे पार्टिसिपेट करता है, है ना। बाकी सात कंट्रीज की बात करें तो आप देखिए कौन कौन से कंट्रीज हैं। कनाडा है, कनाडा है तो उसके साथ यूएस भी है, ठीक है। अमेरिका से कौन सा हो गया? अमेरिका से यूएस हो गया और साथ ही साथ कनाडा हो गया। आगे फ्रांस है, जर्मनी है और इटली है। तो यूरोप से कौन हो गए? फ्रांस, जर्मनी और इटली, ठीक। तीन दो पांच, यूरोप से तीन, फ्रांस, जर्मनी, इटली, कनाडा और आपका यूएस नॉर्थ अमेरिका से, और एशिया से बस एक कंट्री है जापान, है ना। तीन एक चार पांच छह। एक यूनाइटेड किंगडम को मैंने मिस कर दिया, तो ब्रिटेन भी याद रखिए, ब्रिटेन है, फ्रांस है, जर्मनी है, इटली है, चार कंट्रीज हैं, साथ ही साथ यूएस, कनाडा है और फिर जापान है, ऐसे करके सेवन हो गए आपके, है ना। इनका मेन पर्पस वही है कि इंटरनेशनल इकोनॉमिक इशू वगैरह को डिस्कस करते हैं, ग्लोबल प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने की कोशिश करते हैं, इकोनॉमिक इशू पे इनका मेन फोकस होता है। अच्छा चलिए अगर एक मैप बना दें कि जी सेवन कंट्रीज और बाकी जो ऐसे ग्रुपिंग के बीच में रिलेशन क्या, तो चलिए उसको हम लोग देखते हैं। G seven countries, G seven countries में मैंने आपको बोला कि नॉर्थ अमेरिका से यूएस और कनाडा, तो चलिए कौन कौन से हैं? यूएस हो गया, कनाडा हो गया, राइट। मैंने बोला यूरोप से कि चार कंट्रीज हैं, यूके, फ्रांस, इटली और जर्मनी, ठीक।
चार दो छह हो गए, और एशिया से एक ही कंट्री है जापान, तो ये जी सेवन हो गया। What is G eight? G eight में रशिया, ठीक, आठ कंट्रीज हो गए। नाउ UPSC में 2020 में क्वेश्चन आया था जी ट्वेंटी का, जो कि एक्सपेक्टेड नहीं था, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन, लेकिन आया था, तो मैं आपको जी ट्वेंटी भी याद करा दे रहा हूँ, है ना। उसमें मलेशिया और इंडोनेशिया में बहुत लोग कंफ्यूज थे। ये सारे जो आपने कंट्रीज देखी अभी जी एट की जो जितनी कंट्रीज देखी आपने, सारे यहाँ पे मेंबर, आपने जी सेवन अच्छे से याद कर लिया, साथ में रशिया जोड़ दीजिए, जी एट हो गया। सारी कंट्रीज जो है यहाँ पे जी ट्वेंटी के मेंबर्स हैं, राइट। तो जी ट्वेंटी में यहाँ के आठ कंट्रीज तो मैंने डाल लिए, उसके अलावा क्या, टर्की, यूरोपियन यूनियन भी है एक अलग से, टर्की हो गया, यूरोपियन यूनियन हो गया, साउथ अमेरिका से अर्जेंटीना है, ब्राजील है, राइट, साउथ अमेरिका से अर्जेंटीना ब्राजील है। और नॉर्थ अमेरिका में आपके पता है कि जी सेवन जी एट में आपका कनाडा था और यूएस था, लेकिन जब जी ट्वेंटी की बात होगी तो वहां पे मेक्सिको भी आएगा। याद कैसे रखेंगे, जब जी ट्वेंटी की मीटिंग हुई थी तो मेक्सिको के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने मोदी जी को खुद से अपनी कार ड्राइव करके घुमाया था, फिराया था, तो ऐसे याद रख लीजिए, तो मेक्सिको आपको याद रह जाएगा, राइट। अब मैंने वहां पे बोला कि एशिया की एक ही कंट्री है जी सेवन जी एट में, तो वो थी जापान। लेकिन आप सोचिए कि जापान का एक पड़ोसी कॉम्पिटिटर देश जो कि काफी विकसित है, काफी इकोनॉमिकली डेवलप्ड है, वो कौन सा है? South Korea, right. तो जी ट्वेंटी में साउथ कोरिया, जी ट्वेंटी में मोस्टली सारे इकोनॉमिक डेवलपिंग अच्छी कंट्री सारे हैं। तो जी सेवन में आपका जापान था, लेकिन जब जी ट्वेंटी की बात करेंगे तो वहां पे साउथ कोरिया भी आ जाएगा, राइट। तो साउथ कोरिया भी हो गया, उसी को तो इन्वाइट कर रहा है यूके आपके जी सेवन की मीटिंग में, तो मेक्सिको याद हो गया, अर्जेंटीना ब्राजील आपके साउथ अमेरिका से हो गया, यहाँ पे साउथ कोरिया हो गया। अब डेवलपिंग डेवलप्ड कंट्रीज की बात होगी तो चाइना भी आएगा, तो चाइना भी हो गया, राइट। चाइना को अलग से मत भूलिएगा, चाइना भी होगा। फिर एशिया में और कंट्री देखिए कौन है, यहाँ पे इंडोनेशिया देख रहे हैं, इंडोनेशिया याद रखिएगा, इंडोनेशिया है, भूलिएगा मत एग्जाम में, मलेशिया मत मार के आ जाइएगा, यहीं पे गलत हो जाएगा अगर दोबारा क्वेश्चन आ गया तो, कभी-कभी रिपीट हो जाते हैं ऐसे क्वेश्चन। सऊदी अरबिया भी एक डेवलप्ड कंट्री इकोनॉमिकली, तो सऊदी अरबिया भी है। जो ऑस्ट्रेलिया को उन्होंने इनवाइट किया था जी सेवन में, तो वो भी देखिए इनवाइट जिसको जिसको किया था, ऑस्ट्रेलिया को किया था, साउथ कोरिया को किया था, इंडिया को किया था, ये तीनों जी ट्वेंटी का मेंबर है, इंडिया है, ठीक, लास्ट में साउथ अफ्रीका भी है। तो अफ्रीका से बस एक कंट्री है साउथ अफ्रीका। अगर और आप इसको थोड़ा रिलेट करना चाहें तो जी ट्वेंटी की जो कंट्रीज हैं उसका मैंने एक सब ग्रुप बनाया जी सेवन, कोई और सब ग्रुप बन सकता है क्या? यस, ब्रिक्स को देख लीजिए, यहाँ पे ब्राजील है, यस, रशिया है, यस रशिया भी है यहाँ पे जी एट के अंदर। अच्छा इंडिया है, यस इंडिया भी है, चाइना है, यस चाइना भी है, और साउथ अफ्रीका, यस यहाँ पे आपका साउथ अफ्रीका भी है। बड़ा आसान हो गया, G seven plus BRICS कितनी कंट्रीज हो गई? सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। बारह कंट्रीज तो आपको ऐसे ही याद हो गए, जी सेवन प्लस आपका ब्रिक्स, बारह कंट्रीज ऐसे ही याद हो गए। साथ में आपको साउथ अमेरिका का देखिए एक अर्जेंटीना याद रखना है, तेरह हो गया। यूरोपियन यूनियन अलग से याद रखिए, चौदह हो गया। टर्की को याद रखिए, पंद्रह हो गया। और फिर आपका जो मेक्सिको है गाड़ी में घुमाए तो वो सोलह हो गया, राइट। और साथ ही साथ साउथ कोरिया और साउथ कोरिया और ऑस्ट्रेलिया जिनको इनवाइट किया गया था उनको भी मत भूलिए। तो ऐसे करके आपकी कंट्रीज हो गई, साथ में एक इंडोनेशिया को थोड़ा और सऊदी अरबिया को अलग से याद कर लीजिए। इतने डिस्कशन के बाद आपको चीजें याद हो गई होंगी। अच्छा, कुछ रिसेंट डेवलपमेंट्स क्या हुए जी सेवन में जान लीजिए। देखिए रसिया जो है इसका फॉर्मल मेंबर बना था 1998 में, which led to G seven to become G eight. उस टाइम पे जी एट बन गया था, लेकिन बाद में रशिया के जो प्राइम मिनिस्टर है, वहाँ के जो प्रेसिडेंट है, सॉरी व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने क्या किया कि वहाँ से अपना एक एक्ट किया, पता ही है ना आपको, ईस्टर्न, ईस्टर्न यूक्रेन में कनकर किया था क्रीमिया को, है ना, की बोल दिया ना, हाँ की उसका कैपिटल है, क्रीमिया को उन्होंने ले लिया था 2014 में। तो इसके बाद उनका बहुत क्रिटिसिज्म हुआ जी एट के बाकी नेशन से। जी एट में आपको पता ही है, एक तो रशिया और बाकी जी सेवन के मेंबर, तो बाकी जी सेवन के मेंबर ने यहाँ पे रशिया का बहुत बुराई किया और उसको वहाँ से सस्पेंड कर दिया, है ना, सस्पेंड कर दिया। तो इसीलिए ये ग्रुप जो है 2014 में क्रीमिया पे रशिया का कब्जा होने के बाद जी एट जो है वो माइनस होकर रशिया क्या बन गया, जी सेवन बन गया। ठीक है, अब आपको याद रहेगा। जब जी जी की इतनी बात हो ही गई है जी, तो थोड़े और अपने कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेते हैं, है ना। तो हम बात करेंगे जी फोर नेशंस की। तो जी फोर नेशंस वो कंट्रीज हैं जो कि चाहती हैं कि यूनाइटेड नेशन का जो सिक्योरिटी काउंसिल है उसके भी परमानेंट मेंबर्स हैं जो पांच, उसका एक्सपेंशन किया जाए और उनको भी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को बदलते दुनिया के हिसाब से जगह दी जाए। ये चार कंट्रीज हैं। तो आप खुद सोचिए, जब यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल बना था तो उसमें कौन सी कंट्रीज होंगी? उसमें मोस्टली वो कंट्रीज होंगी जिन्होंने वर्ल्ड वार जीता था या वर्ल्ड वार जीतने वाली कंट्रीज के साथ पावरफुल थी, जैसे चाइना हो गया, है ना। तो आप एक बार तो ये देख लीजिए कि पी फाइव में कौन कौन सी कंट्रीज हैं। देखिए वर्ल्ड वार जीतने वाला कौन? यूएस है वहां पे, यस। रशिया साथ में ही थे सारे, यस। उसके बाद आपका ये यूके, इंग्लैंड, यस ये भी है। और कौन जीता था वर्ल्ड वार? फ्रांस, ये भी है। ये चार तो आपको याद रहेंगे। साथ ही साथ चाइना आपको पता ही है, बार बार वीटो करता रहता, तो चाइना भी याद रखिए। चाइना भी तो जापान ने कब्जा ही किया था ना उस पर, तो ये वो भी इन्हीं पावर के साथ था। तो ये वर्ल्ड वार जीतने वाली जो पांच कंट्रीज है ना, इन्होंने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में अपनी परमानेंट मेंबरशिप जो है ले ली थी। तो अब इस बात से किसको नाराजगी होगी जिन्होंने वर्ल्ड वार टू लूज किया था? लूजर्स। लूजर्स में कौन आपको याद रहेगा? जर्मनी, लूजर्स में और आपको कौन याद रहेगा? जापान। ये दोनों कंट्री जो हैं जी फोर नेशन में है, जो कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में मेंबरशिप चाहिए इनको परमानेंट, उसके लिए डिमांड करें क्योंकि उन्होंने वर्ल्ड वार लूज करने के कारण यहाँ पे उनको मेंबरशिप नहीं मिली थी। लेकिन इसके अलावा यहाँ पे इंडिया भी है। इंडिया कहना है कि हम न्यूक्लियर आर्म्ड हैं, इतनी पॉपुलेशन है, हमें भी जगह मिलनी चाहिए, तो इंडिया वो थर्ड कंट्री है। एक कंट्री है जो कि अनएक्सपेक्टेड है, ये ब्राजील पता नहीं कहाँ से, इसको भी परमानेंट उसको सिक्योरिटी काउंसिल में मेंबरशिप चाहिए। तो ये चार कंट्रीज हैं, ब्राजील, जर्मनी, इंडिया, जापान। ये चारों बोल रही हैं कि परमानेंट सीट चाहिए हमें यूनाइटेड नेशन के सिक्योरिटी काउंसिल में। समझ गए इस बात को? तो जैसे यहाँ पे बोला भी है, देखिए unlike the G seven where the common denominator is economy, G seven में इकोनॉमी पे बात होती है और लॉन्ग टर्म पॉलिटिकल मोटिव पे होते हैं। जी फोर का तो प्राइमरी एम है कि उनको परमानेंट मेंबर दे दो। अब ये बताइए कि इस बात से कौन नाराज होगा? आप खुद सोचिए कौन नाराज होगा? वो नाराज होगा जिनको इन चार कंट्री से प्रॉब्लम है। अब इंडिया का प्रॉब्लम किससे है? इंडिया को, इंडिया से प्रॉब्लम किसको है? पाकिस्तान को, ठीक। अब मैंने आपको बताया कि वर्ल्ड वार टू जिन्होंने लूज कर दिया वो वहां पे डिमांड कर रहे हैं, तो मैंने आपको जर्मनी बोल दिया, राइट, यूरोप से। लेकिन यूरोप में और कोई वर्ल्ड वार बड़ी कंट्री ये हारी थी? यस, इटली। अब इटली डिमांड नहीं कर रहा तो इटली नाराज तो रहेगा कि नहीं, बाकी लोगों को भी एडमिशन ना मिले, तो पाकिस्तान जी फोर के अगेंस्ट जाएगा, इटली जी फोर के अगेंस्ट जाएगा। ऐसी सारी कंट्रीज जो इस जी फोर नेशन की डिमांड के खिलाफ हैं, उन्होंने अपना एक ग्रुप बनाया, उसको बोलते हैं यूनाइटिंग फॉर कॉन्सेंसस या फिर कॉफी क्लब भी, जो कि आप मेंस के आंसर वगैरह में यूज कर सकते हो, हो सकता है प्रीलिम्स में भी आ जाए। तो मैं यहाँ पे अब आपको दिखा दे रहा हूँ यूनाइटिंग फॉर कॉन्सेंसस या फिर आपका कॉफी क्लब का जो इशू है। ये मैप देखिए, ठीक, यहाँ पे देखिए इसको लीड करने वाली मेन कंट्रीज कौन है। ढेर सारी कंट्रीज हैं, चिंता मत करिए, वो सब आपको नहीं जानना है, लेकिन लीड कंट्री करने, लीड करने वाली मेन कंट्री देखिए। यहाँ पे आपको बताया मैंने कि जापान डिमांड कर रहा है। अब जापान के बगल में आपको बताया कि एक डेवलप्ड कंट्रीज कौन सी है जो उसका कॉम्पिटिटर है, दोस्त भी है, साउथ कोरिया। तो एक तो ये बन गया कि साउथ कोरिया आपका कॉफी क्लब में रहेगा या यूनाइटिंग फॉर कॉन्सेंसस बोलते उसमें रहेगा, ऐसे लिखते हैं यूनाइटिंग फॉर कॉन्सेंसस, राइट। एक तो साउथ कोरिया हो गया जो लीड कर रहा है, बहुत कंट्रीज हैं। इंडिया से प्रॉब्लम इंडिया को जाना है, आपके जी फोर में है, उससे प्रॉब्लम पाकिस्तान को, तो दूसरा पोल इसका लीडिंग का कौन हो गया, पाकिस्तान हो गया। इतने से होगा क्या? नहीं। आपको मैंने बताया कि वर्ल्ड वार हारने में जर्मनी नहीं था, इटली भी था, तो जब जर्मनी जाना चाहेगा तो उसका विरोध कौन करेगा, इटली करेगा, तो एक लीडरशिप इटली ले रहा है। अब यहाँ पे देखिए कि यूएस को आपको पता ही है कि यूएस परमानेंट सिक्योरिटी काउंसिल का है, तो कनाडा को प्रॉब्लम है, एक लीडरशिप कनाडा ले रहा है, नीचे मैक्सिको भी ले रहा है और बाकी ये एक साउथ अमेरिका का कंट्री ले रहा है। ये सारे मिलके जो है कॉफ़ी क्लब बनाते हैं, कॉफ़ी क्लब, और इसको साथ ही साथ कॉफ़ी क्लब के अलावा और क्या बोलते हैं, यूनाइटिंग फॉर कॉन्सेंसस। ये पूरा कॉन्सेप्ट हुआ।
जब यहाँ पे इतनी बात हो गई जी सेवन की, जी ट्वेंटी की, सबकी बात हो गई, तो क्यों ना हम थोड़ा सा OECD भी देख लें। OECD, organisation for economic cooperation and development, ये काफ़ी पहले बनाया गया था। देखिए 1948 में इसके ये सारे जो डेवलप्ड कंट्रीज जो हैं, काफ़ी हाई फाई इकॉनमीज वो हैं। इंडिया, रशिया, चाइना कोई इसका पार्ट नहीं है। है हालांकि इसमें ढेर सी कंट्री, लेकिन इंडिया, रशिया, चाइना ये सब पार्ट नहीं है। 1961 में देखिए फाइनली इसको बनाया गया था, शुरुआत में कुछ और बना था। और साथ ही साथ ये याद रखिए कि इसमें अभी देखिए 37 कंट्रीज हो सकी, हो चुकी हैं, वो इंडिया नहीं है। जनरली यहाँ पे क्या है ना कि जिनका ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स बहुत हाई है वो सारी कंट्रीज हैं, और जीडीपी भी काफ़ी हाई है सबकी मिला के। लेकिन ऐसा नहीं कि इंडिया OECD के कोई भी इवेंट में पार्टिसिपेट नहीं करता। आपको पता है ना कि base erosion and profit shifting जो इनिशिएटिव है टैक्सेशन की चोरी बचाने के लिए, बेप्स, वो OECD और आपके जी ट्वेंटी मिलके चला रहे हैं, तो इंडिया वो भी बेप्स तो यूटिलाइज करती है। इसके अलावा पीसा जो स्टूडेंट का असेसमेंट का प्रोग्राम है, तो उसको भी, उसमें भी इंडिया अपने स्टूडेंट भेजती है, वो प्रोग्राम OECD का है। तो ऐसा नहीं कि इंडिया इसे बहुत हटके है, बट इंडिया अगर मेंबर की बात करें तो उसका मेंबर नहीं है। तो कौन सी कंट्रीज इसका मेंबर हैं अगर आप देखना चाहें तो कुछ नीचे मैं कंट्रीज दिखा रहा हूँ, आपको याद नहीं रखने, आप चिंता मत करिए। ये कंट्रीज हैं इसके जो हैं शुरुआती मेंबर हैं, देखिए बता रहे हैं। आफ्टर सितंबर 2000 में, but nevertheless consider founding members, the official founding members. जो फाउंडिंग मेंबर थे देख रहे हैं इतने सारे इसके कंट्रीज थे, आज तो काफ़ी ज़्यादा कंट्रीज हो चुकी हैं इसमें। ये आपका लास्ट टॉपिक और नेक्स्ट टॉपिक जो है वो है 5G technology का। मैं इस पर थोड़ा लंबा डिस्कशन करना चाहूँगा 5G technology पे और ये कैसे इवॉल्व हुआ है 1G से लेके 5G, जैसे पहले आपको डिस्कशन किया था। तो इसको मैं डिटेल में करूँगा, तो इसको मैं नेक्स्ट वाले लेक्चर में जोड़ के आपको वहाँ पे पढ़ा दूंगा। इस लेक्चर में बस इतना ही। सुनने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसकी जो PDF है मैं आपने अभिनव सिंह ऑफिशियल में डाल दूंगा। ये टेलीग्राम पे नीचे आप देख रहे हैं ना, ये वाला है ना, A B H I N A W Singh official, यहाँ पे आप जाके PDF फॉर्म में इसको डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी ये वाला टॉपिक मैं नेक्स्ट लेक्चर में कवर कर लूँगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।